विदेश मा नौकरी आपपानी लाला चापी यूपी बिहार ना दस चेटला युवानों पासे थी वलसार न ठकबा जोई रुप्या साथ लाग थी वतु पड़ावी लाई पलाई थी जता ठकबा जोई यूपी बिहार ना दस चेटला युवानों डुब्लिकेट टिकिट लाई ने पहुंचता आठ टिकिट बोगस होवानों बहर आउता ते वो छेतराय होवानों मालूं पड़ी होतु विदेश्वा नौकरी न लाला चे ठकबाई नो भुग बनेला युवानों वलसार पोलिस मतके फरियाद नो धाउता पोलिसे ठकबाज केशव यादव और रमाकांत यादव सामें गुनो नो धी वतुत अपासा परीज़ा मेरे साथ यह धाद लिए मेरा सीधनात सहिनी जी ने हमारे साथ बहुत दिन से काम भी किये हैं हमको बोले कि आप एक मेल आईड़ी दिये बोले कि अपना सीवी भी भी भेज़ दो और कोई लड़का भी होगा हेलफरलफर उससे मेल करा दू तो मैं मेल करवाया था फरवरी में तो वे इंजिनियर फार इसके बाद फोन किया तो बोलें कि आपको बीजा हुजा आ गया है मुन्ना और आदमी लोग कभी आ गया तो मैं इनलों का फोन कॉल किया कि आप लोग का बीजा आ गया है 70,000 रुपिया भरना पड़ेगा सीजल कंट्री के लिए और आपको 500 डॉलर लगा रहा है तो ये लोग पुरा करजा कार कर गाउं से चल दिया मैं इधर बलसार में डिप्टी कर रहा था मैं भी अपना पुरा क्लियर करके मैं भी बंबे नि तीन मोबाइल लेकर राफा दाफा हो गया और मोबाइल सुच अब कर दिया घंड़ेगा हमारे साथ जितने आदमी है नो आदमी हमारे डिश्टी के है सबका 77,000 रुपिया जिसमें सीदना सैनी जी भी एकाउंट पही 45,000 रुपिया डालें और कैस दिये हैं हम कैस पुरा प अंतिया दो या दोनों आदमी मिलकर परेसा लिया है हमसे वाहें में वासी मिले है जी वही पभ॥ दखा बात्य में से पुछा कि आपका जो वीजा दीएhai तो सो नहीं कर रहा है बोगल में यह हमको लग रहा है फर्जी 15 नहीं है में इंचिनियर है दलाल नहीं तो मोबाइल ले लिया बोले कि घंटा में आ रहा हूं मैं सुचब कर दिया और भग गया मैं सा रात तक देखा सुबा भी तक देखा में नहीं में से संपर किया उसका मुबाइल सुचब आता है मैं उसके विहानमल 12 बजी के बाद में बलसार आया इधर मैं जिधर डिप्टी कर रहा था इधर मैं रात भर वेट किया आज रात को दो बज़े कॉल किया रामा कन्त कि तुम्हारा फ्लाइट है पांच बज़े तुम किदर है तुम बारत तारीक से क्यों मोबाइल स्विच अब करके रखा है अभी क्यों फोन कर रहा है दो घंटा में कैसे एरपोर्ट पहुचेगा और मेरा मोबाइल किया होगा तो बोल रहा हैं कि जो जो जी चेक किये वो बोले फर्जी है आप एरपूट पर भी जा सकते हैं एरपूट अगर फर्जी होगा तो एरपूट और नहीं करेगा हम साइबर में चेक कराये थे वो बोले कि फर्जी है मेरा 900 डॉलर देने की बात हुगा था मेरे रिस्दार थे पहले से हम इनसे मिले हुए थे कि हम कहे थे कि सर हमें भी कहीं कहिएगा कहीं कमाने हमें भी जाना है हमें भी पैसा कमाना है तो इंजिनियर इनसे मिले थे मेरे रिस्दार के साथी से जो बोले थे कि हम लोग काम ले चलेंगे वापर इंजिनियर बोले कि कि हम काम करवा देंगे और हम महरश्टा पुलीस में पास गये दादर पुलीस के पास गये और पुलीस के पास गये जो उन्होंने बोलें कि यहां में नहीं कर्वाइए ज़ह ज़ाइए जहां ताह भेजने लगें और हमको धोखा वो दी और कोई परशासन हमें अभी तक कोई सब्जा नहीं पहुंचाई हम लोगोग पुरा बेहाल हैं हम लोग के पास ये पोकिट मनी में नहीं है कि हम लोग अपना खा सके रोजीरोजगार पास सके हम लोग आकर छुर्धी दूर्धी बंदी ये पुल्स घब लग्टारू जिंगा करते है